चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा एक व्यापारी अंकित मूल्य पर 15% की छूट देता है, 19% लाभ कमाने के लिए उसने अपने माल का मूल्य क्रय मूल्य से कितना अधिक अंकित अंकित करना चाहिए, ये एग्जामिनर पूछ रहा है। यानी कि एग्जामिनर कह रहा है कि यदि उसका मार्क प्राइस अंकित मूल्य अगर सौ रुपये है तो उस पर क्या करता है, पंद्रह परसेंट की छूट देता है और वो उसे बेच देता है। तो पंद्रह परसेंट की छूट देगा तो पंद्रह रुपये आएगा सौ पे, तो पंद्रह माइनस करूँगा एट्टी फाइव रुपीज़ में। अब वो कह रहा है अगर इसे एट्टी फाइव रुपीज़ में वो बेचता है तो उसे उन्नीस परसेंट का क्या होता है आपका प्रॉफिट होता है। यानी कि अगर मुझे एस पी दे रखा है एट्टी फाइव, अगर मैं इसे हंड्रेड अपॉन में वन वन नाइन करूँगा तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, इसका आपका सी पी आ जाएगा, यानी कॉस्ट प्राइस। तो सत्रह पंजे पचासी और सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, यानी कि पाँच सौ बटे में सात, ये मेरे साथ क्रय मूल्य हो जाएगा। इस सात को अगर मैं इधर मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये मेरे पास में सात सौ हो जाएगा और उसका क्रय मूल्य कितना हो जाएगा आपका पाँच सौ आएगा। पाँच सौ वाली चीज़ सात सौ में बेच रहा है तो उसे कितने का प्रॉफिट हो रहा है, दो सौ रुपये का हो रहा है। दो सौ बटे में पाँच सौ करूँगा इंटू में हंड्रेड करूँगा तो ये मेरे पास में प्रॉफिट परसेंटेज है। इससे कटा कटा तो पाँच चौक बीस, यानी कि उसे टोटल जो प्रॉफिट होगा मार्क प्राइस में बेचने पे वो 40% का होगा, यानी कि ऑप्शन जो होगा बी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। इस तरह से नहीं करना तो रेशियो से कर सकते हैं। कैसे जरा देखिए, एग्जामिनर ने मुझे यहाँ पर दिया हुआ है आपका कि जब वो डिस्काउंट बेचता है तो कितने डिस्काउंट बेचता है, पंद्रह परसेंट है, तो पंद्रह बटे में सौ, तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूनी दस, पाँच पाँच दूनी दस, यानी कि अगर उसका मार्क प्राइस बीस रुपये है तो वो बेच कितने पे रहा है, तीन रुपये कम पे, यानी सत्रह पे बेच रहा है। ये एमपी हो गया उसका आपका, और ये आपका उसका एसपी हो गया। बट जब सत्रह रुपये में बेच रहा है तो उसे कितना परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, उन्नीस परसेंट का। यानी कि अगर मैं उन्नीस बटे में इसे सौ खोल दूँ तो ये मेरे पास में सौ रुपये पे, सौ रुपये पे उन्नीस रुपये का प्रॉफिट लेके बेचेगा, तो वो बेचेगा कितने में, एक सौ उन्नीस बटे में आपका सौ पर बेचेगा। तो मैं इसको लिखता हूँ वन वन नाइन, और ये कितना हो जाएगा आपका, आपका ये हो जाएगा आपका ये हंड्रेड। ये हंड्रेड जो है मेरे पास में वो क्या होगा आपका सी पी होगा। देखिए ये सत्रह है और ये एक सौ उन्नीस है, जबकि ये तो मेरे पास बराबर बराबर होना चाहिए। तो जब भी हम रेशियो से सॉल्व करते हैं तो क्या करते हैं, इस वाली वैल्यू को आप इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये कितना होगा उन्नीस दूनी अड़तीस, और ये कितना हो जाएगा उन्नीस दूनी अड़तीस, और ये आ जाएगा आपका दो एकम दो, और ये जीरो, ये क्या आ जाएगा इसका मार्क प्राइस। अब इस सत्रह को आप इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये सत्रह सौ, ये क्या आ जाएगा आपका सीपी। तो इन दोनों का डिफरेंस निकाल लीजिए, तो इसमें से सत्रह सौ माइनस करेंगे आप तो कितना बचेगा जीरो, ये आपका आठ, और ये कितना बचेगा सात और छः तेरह, यानी कि छः सौ अस्सी। छः सौ अस्सी का प्रॉफिट हो रहा है, कितने पर हो रहा है, सत्रह पे हो रहा है, इंटू में हंड्रेड कर दीजिए, इससे कटेगा सत्रह चौके अड़सठ, यानी कि चालीस परसेंट का क्या हो रहा है आपका प्रॉफिट हो रहा है। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।